दोस्तों स्वागत है आप सभी का Alpha Institute में। बाबू आज हम लोग जैसा कि पिछले लेक्चर में और अवकल समीकरण के सारे क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व कर लिए। आज इसके जस्ट आगे का चैप्टर, चैप्टर नंबर टेन एनसीईआरटी का, कौन सा चैप्टर बाबू? चैप्टर नंबर टेन एनसीईआरटी का है और सदिश बीजगणित, जिसके बारे में डिस्कशन करेंगे और प्रयास करेंगे कि इसी लेक्चर में पूरा का पूरा सदिश बीजगणित आपका खत्म कर दिया जाए ना। वन शॉट लेक्चर होगा, पूरा सदिश बीजगणित के बारे में समझाया जाएगा। ये आप सभी फिजिक्स में भी बिल्कुल यही चीज़ फिजिक्स में भी है, यही चीज़ मैथ में भी है, क्लियर है, याद रखना है। तो इससे आपको बाबू फायदा क्या होगा ये जान लो कि सदिश बीजगणित या तो मैथ में पढ़ो या तो इलेवेंथ के फिजिक्स में पढ़ो, दोनों की दोनों बातें एक ही होती हैं। तो अगर आप लोग इस सदिश बीजगणित को अच्छे से समझ लेते हो मैथमेटिक्स वाला, तो एक तरह से समझ लो कि आपका इलेवेंथ का फिजिक्स का अगर कुछ छूटा होगा उसमें क्वेश्चन तो वो भी तैयार हो सकता है, क्लियर है। तो इसीलिए बहुत ध्यान से देखना ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत लाभदायक होगा और उसके बाद से प्रयास किया जाएगा कि वन शॉट में पूरा का पूरा वीडियो बनाया जा सके, क्लियर है। तो सदिश बीजगणित स्टार्ट कर रहे हैं तो उससे पहले हम लोग जान लेते हैं जैसे कि पूरे विश्व में उपस्थित राशियों के बारे में, है ना। टोटल कितने प्रकार की राशियां बाबू होती हैं, तो वो होती हैं दो ही प्रकार की, क्लियर है। या तो कोई राशि अदिश राशि हो सकती है, है ना, फिजिक्स की बात करें या फिर मैथमेटिक्स, ये वैसे तो ये फिजिक्स ही है, है ना, वैसे बात करें तो ये फिजिक्स ही है बाबू। अदिश राशि हो सकती है, या तो वो राशि कैसी होगी बाबू, सदिश राशि हो सकती है। इसके बारे में आप सभी बहुत अच्छे से जानते हो, है ना। या तो स्केलर क्वांटिटी, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं बाबू, स्केलर क्वांटिटी, और इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, वेक्टर क्वांटिटी, है ना, वेक्टर क्वांटिटी, क्लियर है। तो देखो हमें जो है अदिश राशि के बारे में तो कभी पढ़ना इसमें है ही नहीं क्योंकि मैथमेटिक्स है, लेकिन अदिश राशि के बारे में ये जान लो कि वह राशि है जिसमें केवल परिमाण होती है, मैग्नीट्यूड होता है, जैसे आंसर होता है, क्लियर है। एक तरह से मान लो तो ये आंसर देता है, है ना। जैसे कि दो से चार का गुणा कर दिए तो ये क्या इतना आएगा बाबू, आठ आएगा। एक तरह से माने तो सदिश राशि है, है कि नहीं। लेकिन वही टू आई का अगर हम एट आई में गुणा करें क्रॉस प्रोडक्ट, तो ये क्या होगा, अदिश राशि होगा। बातें समझ में आ रही हैं? मतलब कि अदिश राशि का अर्थ यही होता है कि इसमें केवल परिमाण होना चाहिए, मैग्नीट्यूड होना चाहिए, आंसर होना चाहिए। इसमें मैग्नीट्यूड तो होना ही चाहिए, साथ ही साथ इसमें दिशा भी होनी चाहिए कि किस दिशा में वो चल रहा है, है ना। इतनी बातें तो क्लियर ही होंगी, सभी को याद होगा बाबू। वे राशियां जिसमें परिमाण होता है उसे अदिश राशि बोलते हैं, वे राशियां जिसमें परिमाण और दिशा दोनों होता है उसे क्या बोलते हैं बाबू, सदिश राशि कहते हैं, क्लियर है ना। सदिश राशियों को लिए बाबू सीधी बात है कि अगर कोई भी वेक्टर क्वांटिटी है, हमें इसके बारे में तो कोई जानकारी नहीं लेनी है, वैसे भी कोई जरूरत भी नहीं है। वेक्टर क्वांटिटी को कभी भी मान लो कि ये ए है, ए कोई राशि है, अगर इस पे ऐसे तीर का निशान लग गया तो ये हो गया वेक्टर राशि, मतलब सदिश राशि, ठीक है। ए कोई राशि था, इस पे सदिश का निशान लग गया, ये क्या हो गया? सदिश राशि। क्लियर है? तो अर्थ क्या होता है बाबू कि सदिश को हम लोग इस तीर के निशान से डिनोट करते हैं, ठीक है। ऐसे तीर का निशान बना दिए, नीचे कुछ भी है, ये क्या है बाबू? सदिश राशि है। बातें समझ में आ रही है बाबू? अब देखो ये सदिश राशियां भी कई प्रकार की होती हैं, क्लियर है। सदिश राशियां भी कई प्रकार की होती है। जैसे कि अगर हम कह दें कि ये कोई सदिश राशि है, इसी के ऊपर एक और सदिश राशि आ गई, मतलब पॉइंट वाइज सदिश राशि, इसका कहीं तीर का निशान गया ही नहीं है, तो ऐसे राशियों को बोलते हैं बाबू शून्य राशि, शून्य सदिश। क्या बोलते हैं बाबू? शून्य सदिश। सदिश कई प्रकार के होते हैं, उसमें पहला प्रकार क्या होता है बाबू? शून्य सदिश, है ना। मतलब ऐसा सदिश जिसका मापांक शून्य हो, क्लियर है ना, जिसका परिमाण शून्य हो, मापांक शून्य हो, उसे क्या बोलते हैं? शून्य राशि, सॉरी शून्य सदिश। क्लियर है? इसको तीर के निशान से दिखाते हैं, याद रखना है। दूसरी बात, इसमें पहला पहला अगर सदिश की बात करें तो वो होता है शून्य सदिश, जिसका परिमाण और दिशा क्या हो बाबू? जीरो हो, परिमाण भी जीरो आए तो उसको क्या बोलेंगे? शून्य सदिश। एक और सदिश होता है, उसे बोलते बाबू एकांक सदिश। इसके बारे में बहुत ध्यान से समझना है। एकांक सदिश, इंग्लिश में इसे बोलते हैं यूनिट वेक्टर। क्लियर है? अब क्योंकि इसका नाम ले लिए हैं तो इसको अच्छे से पूरा डिस्कशन हम लोग यहीं पे कर लेंगे। एकांक सदिश, यूनिट वेक्टर। बाबू ऐसा वेक्टर जिसका परिमाण एक हो, कितना हो? एक। परिमाण कितना बाबू? वन। मैग्नीट्यूड इसका कितना आना चाहिए? मैग्नीट्यूड इसका आना चाहिए वन। अगर ऐसा आ रहा है तो इसको बोलते हैं बाबू यूनिट वेक्टर। क्लियर है? और दुनिया में हर सदिश का हम लोग यूनिट वेक्टर निकाल सकते हैं, हर एक सदिश का यूनिट वेक्टर हम निकाल सकते हैं। जैसे कि अगर कहें कि ये वेक्टर ए है, इसका का एकांक सदिश ज्ञात कीजिए, ठीक है, एकांक सदिश ज्ञात कीजिए। तो बाबू आपको क्या करना है कि कभी भी किसी भी राशि का एकांक सदिश पूछे तो सबसे पहले दिमाग में आना चाहिए कि इसका मैग्नीट्यूड मतलब परिमाण या मापांक कुछ भी बोलो वो कितना होता है? वन होता है। और दूसरी बात, ये एकांक सदिश को हम लोग ऐसे दिखाते हैं कैप से, ऊपर क्या लगाते हैं बाबू? कैप, छोटा सा कैप। जैसे ए है तो ए पर कैप लगा दिए, ये क्या हो गया? एकांक सदिश। और एकांक सदिश का फॉर्मूला क्या होता है? वो होता है vector A upon mod of A. Clear है? याद रखना है। मतलब किसी भी सदिश का अगर हमें एकांक सदिश की बात करें तो हम लोग कैसे निकाल सकते हैं? Cap of A is equal to vector A upon mod of vector A. Clear है? अगर ये कर लेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा? Cap of A. Clear है ना? सभी को समझ में आ रहा है कि अगर कैप ऑफ ए निकालना है तो इसी सदिश का हमें उसके परिमाण से भाग देना पड़ेगा।
ठीक है। और दूसरी बात आ जाती है, मान लो कि अगर वेक्टर ए दिया, वेक्टर ए है ना दिया है, तो एक, एक बात और समझना कि दुनिया में अगर हम बात करें किसी भी वस्तु की दिशा दिखाने की, किसी भी वस्तु के दिशा को दर्शाने की, दिखाने की कि बाबू ये जो है आ, आ, इतने डिग्री इधर गया है या फिर दक्षिण में है, पूरब में है, तो इसको अगर कोऑर्डिनेट पे दिखाया जाए तो हमेशा इसको थ्री डी पे दिखाया जाएगा। थ्री डी मतलब या तो एक एक्स एक्सिस पे, एक्स एक्सिस से दूरी, फिर वाई एक्सिस से दूरी और फिर जेड एक्सिस से दूरी, इन तीनों एक्सिस से एक एक करके उसकी दूरी ज्ञात करेंगे कि उसकी दूरी कितनी है, है ना। और बाबू किसी भी सदिश को लिखने के लिए हम इन तीनों एक्सिस का यूज करते हैं। क्लियर है? एक्स एक्सिस का एकांक सदिश आपका होता है बाबू आई, सभी को पता होगा। वाई एक्सिस का एकांक सदिश होता है बाबू जे, और जेड एक्सिस का एकांक सदिश होता है के। क्या होता है बाबू? के, आई, जे और के। क्लियर है ना? तो अगर हम किसी भी वेक्टर को लिखना चाहें तो ये हम इसको आई, जे और के के रूप में लिखते हैं। आई जे के तो एकांक वेक्टर है, मान लो कि ऐसे ही जुट गया तो इसको बोलेंगे वेक्टर ए, है ना। या फिर हो सकता है आई में टू गया हो, जे में तीन गया हो, है ना, तो ये भी क्या हो जाएगा बाबू, वेक्टर ही होगा। मतलब वेक्टर को दर्शाते हैं तीर के निशान से, और इसके भीतर होता है क्या, आई जे और के में ये वेक्टर ए कितना दूर चला है ये दर्शाता है आई जे और के। क्लियर है ना? इन्हीं आई जे और के को बाबू हम लोग बोलते हैं लंबकोणीय, लंबकोणीय एकांक सदिश। ठीक है, क्या बोलेंगे बाबू, लंबकोणीय एकांक सदिश। एकांक सदिश के बारे में पढ़ा रहे हैं तो इसीलिए अभी जान लो कि इसको क्या बोलते हैं, आई जे और के को लंबकोणीय एकांक सदिश, क्योंकि ये तीनों के तीनों आपस में 90 डिग्री एंगल पे रहते हैं। क्लियर है ना? तीनों के तीनों आपस में कितने डिग्री एंगल पे रहते हैं बाबू, 90 डिग्री, इसीलिए इसको बोलते हैं लंब कोणीय एकांक सदिश। क्लियर है? और ये बात करते हैं वेक्टर ए की, और उसी वेक्टर ए का अगर कैप निकालना है तो वेक्टर ए का कैप निकालने के लिए vector A upon mod of A. अब बात करते हैं ये मॉड कहाँ से आता है, यहीं पे सारा सीख लो। मॉड कैसे आएगा, किसी भी सदिश का मॉड निकालना है तो डायरेक्टली ऐसे रूट लगाओ, ठीक है, रूट लगाओ, मॉड निकालना है तो याद रखना है, अगर मॉडुलस निकालना है तो रूट लगाओ और जो भी आई जे के का कोफिशिएंट है उन सब का स्क्वायर करके जोड़ दो, ये आ जाएगा मेरा मॉड ऑफ ए। अब ये कैसे आता है, आई जे के क्यों हट जाता है, ये सब बात हम लोग आगे सीखेंगे, लेकिन अभी बस इतना जानना है कि अगर हमें कैप ऑफ ए निकालना है तो उसके लिए vector A upon mod A करना पड़ेगा। वेक्टर ए ये है और मॉड ए बात समझ में? ये तो एकदम एग्जैक्टली आंसर देगा, दो दूना चार, तीन तीन नौ एक, आंसर देगा कि नहीं देगा? लेकिन अगर हमें कैप ए निकालना है तो इससे इसको डिवाइड करना पड़ेगा। बात समझ में? तो इतनी बातें आप लोग को याद रखनी है किसके लिए बाबू? यूनिट वेक्टर के लिए। क्लियर है बातें? अच्छा देखो, इसके बाद एक और सदिश होता है जिसे हम लोग बोलते हैं बाबू <clears throat> सह आदिम सदिश, है ना, सह आदिम, जिसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं कोलिनियर, है ना, सह आदिम। बस ऐसे ही नाम याद रखना है, इसकी कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। सह आदिम सदिश वे सदिश होते हैं, जैसे कि मान लो यहाँ पर एक पॉइंट हो गया, यहाँ से एक सदिश यहाँ निकल गया, एक सदिश यहाँ निकल गया, ठीक है। तो इन दोनों सदिशों को मान लो ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है, तो इन दोनों सदिशों को हम लोग बोलेंगे एक दूसरे का कोलिनियर या फिर सह आदिम सदिश। क्या बोलेंगे बाबू? सह आदिम सदिश। बातें क्लियर है ना सभी को? ठीक है। और ऐसे ही बाबू संरेख सदिश होता है, एक होता है संरेख सदिश, एक होता है समांतर सदिश, है ना। तो सारे के बारे में डिस्कशन तो नहीं करेंगे क्योंकि वन शॉट में खत्म करना है, बस आप लोग को याद रखना है कितने प्रकार के सदिश बाबू? शून्य सदिश, एकांक सदिश, सह आदिम सदिश, संरेख सदिश, समांतर सदिश और समान सदिश, है ना, समांतर सदिश और समान सदिश। इसके बाद बाबू आता है आपका संरेख सदिश। इसका अर्थ क्या होता है? संरेख नाम से ही समझ में आ रहा है, यदि कोई दो सदिश एक ही रेखा में स्थित है, ऐसे जैसे यहां तक ए था और इसी की दिशा में एक और बी हो गया, तो ऐसे दो रेखाओं को हम लोग बोलते हैं बाबू संरेख सदिश। क्लियर है? बस ऐसे ही डेफिनेशन नहीं लिखना है, बस ऐसे ही डायरेक्टली याद रखो, दिमाग में रखना है। क्लियर है ना? चारों नाम। इसके बाद एक और नाम बाबू आता है, उसे बोलते हैं समांतर सदिश। समांतर सदिश। अच्छा, अगर दो समांतर वस्तुएं हैं तो ऐसे मान लो कि एक वस्तु ए यहाँ पे है, या फिर लाइन की बात करते हैं, दो समांतर लाइन है, रेखा है, तो वो कैसे चलता है बाबू? ठीक ऐसे कि जस्ट ऊपर ऐसे चलता है, चलता है कि नहीं चलता? मतलब कि इसकी प्रारंभिक बिंदु की दूरी और अंतिम बिंदु की दूरी यदि समान हो तो ऐसे रेखाओं को बोलते हैं समांतर रेखा। वही बात इसमें भी होगी कि यदि प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु के बीच की दूरी समान है तो ऐसे सदिशों को बोलेंगे समांतर सदिश। कई तरीके के सदिश होते हैं। अब वो यही समांतर सदिश विपरीत भी बन जाते हैं, यही समांतर सदिश बाबू क्या हो जाते हैं? विपरीत सदिश भी बन जाते हैं। वो कैसे, समझना बात को, ठीक है। ये पांचवा है विपरीत सदिश, ठीक है। जैसे मान लो कि दो सदिश ऐसे चल रहे हैं, ये भी ऐसे चल रहे हैं, तो सदिश की एक प्रॉपर्टी होती है कि यदि इसकी दिशा ए की दिशा इधर है, बी की दिशा भी, दोनों की दिशा एक ही तरफ है। अगर ए की या बी की दिशा हमको पलट के इधर करना है, ठीक है, इधर करना है बाबू, उसके विपरीत दिशा में 180 डिग्री घुमाना है, ठीक है। तो ऐसे अगर मान लो कि यहाँ पर इधर की ओर हो गया, तो ऐसे दो सदिशों को हम लोग बोलेंगे विपरीत सदिश।
क्या बोलेंगे बाबू? विपरीत। बी इधर की ओर गया हो, ए इधर की ओर आया हो। अगर इसे समान करना है तो इस ए को उठा के उधर करना पड़ता है, मतलब इसका मुंह उधर खींच के लगा दो। तो अगर कभी भी किसी भी सदिश को याद रखना है, यदि 180 डिग्री मुंह इधर था, ऊपर की ओर था, उसको उठा के नीचे की ओर कर दिए, तो अगर 180 डिग्री अगर किसी भी सदिश को घुमाते हैं तो वो सदिश माइनस में चला जाता है। इसका मतलब अगर इसको इधर में लेके आ गए तो ये हो जाएगा माइनस ए और ये हो जाएगा बी। तो यहाँ पे a is equal to minus B के बराबर होगा या b is equal to minus A के बराबर। इसे को बोलते हैं बाबू क्या? विपरीत सदिश। तो इतनी सारी डिस्कशन हो गए। इसके बाद देखो कुछ क्वेश्चंस है, जैसे कि अच्छा एक छोटा सा क्वेश्चन लो, है ना, एक छोटा सा, बस इतना याद रखना है आप लोग को, शून्य सदिश, एकांक सदिश, सह आदिम, संरेख, समांतर और विपरीत, काम हो जाएगा इतने में। क्लियर है? चलो भाई, जैसे कि अगर मान लो एक छोटा सा क्वेश्चन है, सदिश रूप में डिफाइन करना है, ठीक है। अगर हम लिख दिए कि एक व्यक्ति उत्तर से 30 डिग्री कोण बनाकर चलता है, उसे सदिश रूप में निरूपित कीजिए, सदिश रूप में निरूपित कीजिए। बात को समझना, बस इसको सदिश रूप में निरूपित करना है। बहुत छोटा सा हलवा क्वेश्चन है, एकदम आसान है। अब वो एक व्यक्ति है, उत्तर से 30 डिग्री कोण बना रहा है, है ना, चाहे किधर बनाए। अच्छा, हमारे मानचित्र के हिसाब से ऐसे तीर का निशान है, ऊपर कश्मीर है, है ना, तो इसे बोलते हैं उत्तर दिशा, उत्तर है, नीचे दक्षिण है, इसीलिए इसको बोलते हैं दक्षिण भारत, है ना। इधर पूरब है, इसीलिए इसको बोलते हैं पूर्वी भारत, और इसको बोलते हैं पश्चिमी भारत, है ना, पश्चिमी भारत। क्लियर है? तो इसमें बाबू उत्तर किधर जा रहा है? ऊपर की ओर। सदिश रूप में निरूपित करना है तो एक बिंदु लो, यहां से उत्तर की ओर ऐसे चला दो, ये हो गया उत्तर की ओर। हमें क्या ये चाहिए? बिल्कुल नहीं, तो इसको हम लोग डॉटेड लाइन से लेंगे। कैसे लेंगे बाबू? ऐसे डॉटेड लाइन से। हमें चाहिए इससे 30 डिग्री कोण बना के किधर की भी ओर वो चल रहा है। ऐसे मान लो कि ये है उत्तर की ओर दिशा, यहां से 30 डिग्री कोण बनाओ, अगर मान लो ये 30 डिग्री है तो ये दिशा होगी इस व्यक्ति की, यही तो दिखाना था। तो सिंपल सी बात है, किसी भी सदिश को निरूपित करने के लिए हमें तीर का निशान और साथ ही साथ दिशा की जरूरत पड़ती है। ये दिशा है ना, और मैग्नीट्यूड भी है, क्लियर है। तो ऐसे रचनाओं को हम लोग क्या बोलते हैं? सदिश रचना या फिर सदिश राशि। क्लियर है ना, बातें समझ में आई? चलो भाई, अब इस पे छोटे छोटे कुछ क्वेश्चन हैं जो कि आप सभी के सामने लेते हैं हम लोग, है ना। देखो जैसे पहला ही क्वेश्चन लिख रहा है कि सदिशों A B, B C, C D तथा डी ए का योगफल ज्ञात कीजिए, जहां ए बी सी डी एक चतुर्भुज है।
ठीक है, ए बी सी डी क्या है बाबू, एक चतुर्भुज है। अब क्योंकि ये योगफल आ चुका है तो थोड़ा सा हम लोग क्या करते हैं कि योगफल के बारे में भी जान लेते हैं, थोड़ा सा योगफल के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद फिर ये क्वेश्चन आसानी से बनाएंगे। ये तो हो गई सदिश और अदिश राशियों के बारे में, क्लियर है ना, सारी बातें बाबू डिस्कशन में अच्छी लग रही हैं। इसके बाद देखो, देखो अगर हम बात करें सदिश के योगफल की, ठीक है, थोड़ी देर के लिए इसको गायब करते हैं, सदिश के योगफल की, तो अब इसमें एक बात ध्यान देना, योग कैसे होगा सदिशों का। जैसे कि अगर मान लो कि कोई सदिश इधर की ओर जा रहा है चुपचाप, उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है, और अब क्या कर दिए कि बाबू नहीं हमको ऐसे नहीं ले जाना है, हम लेके चले गए एक इधर की ओर, बी की ओर, मतलब एक ही बिंदु से दो सदिश निकल गए, है ना। तो अगर हम कहें कि बाबू इन दोनों सदिशों का योग करो, ठीक है, योग करो, तो इन दोनों सदिशों से एक और स्थिति सदिश निकलता है जो इनके ठीक बीच में निकलता है, ठीक है, ठीक इनके क्या होता है, बीच में निकलता है। एक दूसरा बनाते हैं, दो फिगर याद रखना। जैसे मान लो कि एक इधर की ओर जा रहा है, ए राशि इधर की ओर जा रहा है, ठीक है, और इसके शीर्ष से ही पकड़ के एक राशि और ऊपर चला गया बी। ये ध्यान देना, एक ही बिंदु से दो राशियां निकली हैं और यहाँ एक बिंदु से निकली जहां पे ए रुकी है वहीं से बी स्टार्ट हो गया। तो इन दोनों को मिलाने वाला एक परिणामी होता है जो ऐसे मिलता है, ठीक है। ये दोनों का दोनों रिजल्टेंट है, ये भी रिजल्टेंट है और ये भी रिजल्टेंट है, माने रिजल्टेंट माने परिणामी, ठीक है। अगर हम इस रिजल्टेंट की बात करें तो डायरेक्टली, क्योंकि ये वेक्टर ए है और ये क्या है बाबू, वेक्टर बी है। अगर वेक्टर ए का शीर्ष वेक्टर बी के पूंछ से मिला है, फिर वेक्टर ए का पूंछ वेक्टर बी के शीर्ष से मिल गया, तो ऐसे को बोलते हैं त्रिभुज नियम से योग। कौन से नियम से बाबू याद रखना है, त्रिभुज नियम से योग। अर्थ ये है कि बाबू योग करने के भी दो विधि, एक त्रिभुज नियम और एक यहां है समांतर चतुर्भुज नियम।
ठीक है, एक है त्रिभुज नियम और एक है चतुर्भुज नियम। दोनों में काम तो एक ही होने वाला है, बस डिफरेंट है इस रिजल्टेंट का। अगर रिजल्टेंट हमें ऐसा मिल रहा है कि ए का पूंछ और बी का शीर्ष दिख रहा है, तो ऐसे रिजल्टेंट को डायरेक्टली हम लोग क्या करेंगे, ए प्लस बी, ठीक है, ए प्लस बी। इसमें रिजल्टेंट बनाना है तो इसके लिए हम लोग बाबू सीधे क्या करते हैं, इसी के आधार पर एक लंब यहां डालते हैं, एक लंब यहां डालते हैं और इसके आधार पर एक लंब यहां डालते हैं, ठीक है, ऐसा ऐसा, ये भी ऐसा। तो इसमें देखो कि तीनों का तीनों शीर्ष एक पास मिल गया, इसमें ऐसा नहीं था, ध्यान देना, इसका भी शीर्ष इस पे मिल गया, इसका भी शीर्ष इस पे मिल गया और ये जो रिजल्टेंट है इसका भी शीर्ष इस पे मिल गया। मतलब कि तीनों का पूंछ एक जगह मिल रहा है और तीनों का शीर्ष एक जगह मिल रहा है। तो ऐसे को सदिशों को जोड़ने के लिए हम लोग चतुर्भुज नियम लगाएंगे, ठीक है। और अगर आराम से यहाँ पूंछ पूंछ, यहाँ सर पूंछ और यहाँ भी सर पूंछ आराम से मिल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, ए प्लस बी। इसमें भी ये जो रिजल्टेंट आता है वो तो ए प्लस बी ही आता है, ठीक है, ए प्लस बी ही आता है, लेकिन यहाँ से जो लंब गिराया जाता है उससे हम लोग को कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें मिलती हैं जिसके बारे में डिस्कशन करने की जरूरत नहीं है, है ना। यहीं से हमको एक फॉर्मूला तैयार होता है, ठीक है, R is equal to A plus B, इतना याद रखोगे। अगर रिजल्टेंट सदिश रूप में बात करें तो सदिश रूप में R is equal to A plus B कितना होगा, vector A plus vector B, ठीक है। और यही जो रिजल्टेंट होता है अगर सदिश रूप में ना देके अदिश रूप में दे तो वो आता है इससे, ये जो लंब गिराया है ना, देखो बता रहे थे ना, इस लंब से, इस लंब से आता है A square plus B square, देखो कहीं भी अब वेक्टर नहीं रह गया, plus two A B cos theta, ठीक है, याद रखोगे बाबू। समांतर चतुर्भुज नियम से ये रिजल्टेंट का फॉर्मूला आता है जिसपे हम लोग डायरेक्टली आंसर लाते हैं, है ना। इतनी बातें याद रखनी है आपको, बस ये डायरेक्टली रिजल्टेंट क्या करना है, याद रखना है। तो बाबू सदिशों के योग के कितने नियम, दो नियम, एक त्रिभुज नियम और एक समांतर चतुर्भुज नियम। समांतर चतुर्भुज नियम में टेल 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 तीनों का एक पास, हेड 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 तीनों का एक पास, इसमें टेल टेल हेड टेल और हेड हेड ऐसा मिले तो ये त्रिभुज नियम और ये चतुर्भुज नियम, ठीक है। अब इसी पर देखो ये जो पहला क्वेश्चन था ये ऐसा ही था कि सदिशों A B, B C, C D और डी ए का योगफल ज्ञात कीजिए, जहां ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है। देखो जरा कैसे योगफल आता है, ध्यान देना बहुत अच्छे से।
चारों के चारों भुजाएँ जो है एक समांतर चतुर्भुज बना रही हैं, है कि नहीं? चारों के चारों भुजाएँ एक समांतर चतुर्भुज बना रही हैं। इसमें मान लो कि पहला भुजा ऐसे है ए बी, इधर क्यों चला गया, ए से बी की ओर, है ना। दूसरा कह रहा है बी सी, मतलब बी से सी की ओर जा रहा है कि नहीं, बी से सी की ओर। तो इसे वेक्टर के नाम नहीं लेना है, बस ए बी बी सी की बात है। दूसरी बात कर रहा है सी डी, मतलब सी डी आपको कैसे लेके चलना है, ऐसे इधर की ओर, सी से डी की ओर। ध्यान रखना तीर का निशान किधर लगा रहा है। और चौथी बात कर रहा है डी ए, मतलब अब इससे गिर रहा है एक इस पे डी ए। बातें समझ में आई? अब देखो जरा सा अगर इस पोजीशन की बात करें, ऊपर का थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, नीचे की बात करते हैं। ए से बी की ओर जा रहा है, बी से सी की ओर जा रहा है। यहां देखो ऐसा ही है, तो ये जो त्रिभुज मिलेगा, ये त्रिभुज नियम, सॉरी ये जो परिणामी मिलेगा हमको ए सी, वो त्रिभुज नियम से मिलेगा, है ना। और इसके हिसाब से बाबू त्रिभुज ए बी सी में, है ना, ए बी सी में ध्यान दो, अगर हम ए बी को बी सी से जोड़ दें तो डायरेक्टली ए सी बन जाएगा, बन जाएगा कि नहीं? ए बी को बी सी से जोड़ दें तो ये ए सी बन जाएगा, है ना। इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब जरा से इधर बात करते हैं, यहां सी से डी पर गया है और डी से ए पर आया है। कौन से त्रिभुज बाबू? ए डी सी की बात करते हैं। ए डी सी में ध्यान देना कि डी से सी पर, सी से डी पर गया और डी से ए पर आया। और परिणामी कहां से है बाबू? ये परिणामी ए से सी पर गया, उल्टा है, है कि नहीं? इसको पलटना पड़ेगा। अर्थ ये है कि अगर हमें सी डी और ए डी को जोड़ना है, सी डी और ए डी को जोड़ना है, देखो सी से डी और डी से ए, तो जो रिजल्टेंट होना चाहिए उसका तीर का निशान इधर की ओर होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए बाबू। जहां से स्टार्ट हो रहा है जहां खत्म हो रहा है वही रिजल्टेंट बना रहा है त्रिभुज नियम से। C D plus A D हमको चाहिए था सी ए, है ना, सी ए यही मिलना चाहिए। लेकिन सी ए को हम लोग अभी अभी जैसे एक विपरीत सदिश की बात किए हैं, उसमें सी ए को हम लोग माइनस ए सी भी लिख सकते हैं। पलट के देखो 180 डिग्री पलट गया है, माइनस ए सी। अब एक काम करते हैं, इक्वेशन नंबर फर्स्ट और इक्वेशन नंबर सेकंड को जोड़ लेते हैं, योगफल ही तो चाहिए। इक्वेशन समीकरण एक तथा दो को जोड़ने पर, जोड़ो जरा बाबू, लेफ्ट साइड में तो चारों के चारों प्लस में है, जुड़ जाएँगे। इधर हो जाएगा A B plus B C plus C D प्लस, सॉरी ये डी ए है ना, ये डी ए है, ध्यान रखना ये गलती ना हो, ए डी डी ए मत कर देना, ये गलती ना हो। यहाँ हो जाएगा D A is equal to, इसके लेफ्ट हैंड साइड में है प्लस ए सी और इसके left hand right hand side में है माइनस ए सी, तो यहाँ कितना हो जाएगा ए सी माइनस ए सी, है ना। इसका अर्थ ये है कि अगर हम ए बी को बी सी में और सी डी में और डी ए में जोड़ें तो ये माइनस होके कितना आएगा, जीरो। अर्थ है कि किसी भी चतुर्भुज के चारों कोणों का योग, चारों भुजाओं का योग कितना होगा, सदिश रूप में जीरो होगा। कितना होगा बाबू? बात क्लियर है, है ना? एकदम आसान था, बस थोड़ा सा यहाँ पर कंफ्यूजन था, इसको समझना था ये ए सी को सी और सी ए को ए सी क्यों बनाए, ठीक है, त्रिभुज नियम से बनाए, है ना। चलो भाई अब अगला क्वेश्चन देखो, इन तीनों का योगफल ज्ञात करना है। जैसे कि हम अब पीछे ही बताए हैं कि कोई भी अगर सदिश है तो आई जे के के रूप में ही लिखा जाता है। आई जे के लंबकोणीय एकांक सदिश जो उसकी दिशा को बताता है, ठीक है। ये कैसे बनेगा बाबू? अगर योगफल है सदिशों का बाबू क्या है, योगफल है, तो वो हंड्रेड परसेंट आई को आई में, जे को जे में और के को के में ही जोड़ता है, ठीक है। आई को आई में, जे को जे में और के को के में जोड़ता है। यहाँ वेक्टर ए आपको है बाबू क्या, I minus two J plus K, vector B है आपके पास minus two I plus four J plus five K, और वेक्टर सी कितना है बाबू, I minus six J minus seven K, ठीक है। अब जरा ध्यान दो, आई ए बी सी तीनों वेक्टर दे दिया, वेक्टर दिया है ये तीनों वेक्टर। हम जैसा कि पहले भी बताए हैं, कोई भी अगर वेक्टर है, अगर उसे दिशा और परिमाण दोनों के रूप में लिखना है तो आई जे के के रूप में लिखना होगा, जहां आई जे और के क्या है, लंबकोणीय एकांक सदिश। अगर हमें सदिशों का योग करना है, ठीक है, मतलब लेफ्ट हैंड साइड में A plus B plus C करना है, तो सिंपल सी बात है कि अगर मान लो कोई सदिश यहाँ है, जैसे पहला है ए है आई, है ना, दूसरा बी क्या हो गया, बी कितना है माइनस टू आई, मान लेते हैं इधर के किधर की भी ओर हो माइनस टू आई है। अगर इसको जोड़ना है, प्लस करना है, तो ध्यान रखना आई आई में जुड़ेगा, जे जे में जुड़ेगा और के के में जुड़ेगा। क्लियर है ना? तो सिंपल सी बात है कि अगर ए बी सी अगर हमें करना है तो इसमें आई के प्रोडक्ट को एक साथ रखो, मतलब I minus two I plus I एक साथ हो गया। जे के प्रोडक्ट को एक साथ रखो, बाहर प्लस लगाओ क्योंकि प्लस है, minus two J plus four J और यहाँ हो जाएगा माइनस सिक्स जे ठीक है? तीनों का ए बी सी जुट रहा है। और फिर उसके बाद फिर प्लस लगाओ और फिर के की बात करो। यहाँ है के यहाँ है प्लस फाइव के और यहाँ है माइनस सेवन के ठीक है? अब आपको समझ में आ रहा है बाबू, आई और आई जुटेगा तो टू आई और टू आई में से टू आई घटेगा, ये कितना हो गया? ज़ीरो आई या फिर ज़ीरो खत्म हो गया। यहाँ देखो, माइनस टू जे अब प्लस फोर के कितना हो जाएगा? Plus two J plus two J minus two J plus four J plus two J और ये घटेगा तो यहाँ हो जाएगा माइनस फोर जे। क्लियर है ना? बहुत आसान है। आगे देखो, पाँच और एक छः छः में से एक घट गया तो माइनस के। अर्थ ये है कि ए बी सी हमको क्या मिलेगा? Minus four J minus K. है ना? कितना आसान था क्वेश्चन बाबू। बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है। योगफल तो बिल्कुल भी हार्ड नहीं है। क्लियर है ना? योगफल एकदम हार्ड नहीं है। क्यों नहीं हार्ड है बाबू? क्योंकि योगफल क्रम विनिमय नियम का भी पालन करता है, इसीलिए इसमें कोई डर है ही नहीं कि गलत हो जाए। क्रम विनिमय मतलब क्रम को पलट भी दो तो भी कोई मतलब नहीं है योगफल से। योगफल साहचर्य नियम का भी पालन करता है, मतलब A plus B plus C मतलब ए बी को जोड़ के सी जोड़ो या फिर या फिर बी सी को जोड़ के तब ए जोड़ो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, इसीलिए इसको आसानी से हम सभी कर सकते हैं ना। A B A plus B करो चाहे बी प्लस ए करो, ए बी को जोड़ के तब सी जोड़ो या फिर बी सी को जोड़ के तब ए जोड़ो। इसका अर्थ यह है कि सदिशों का योग जो है वो सहचार्य नियम और क्रम विनिमय नियम दोनों का पालन करता है। ठीक है, बातें क्लियर है सभी को? तो ये था योग नियम का क्वेश्चन। एक और क्वेश्चन देखो, हाँ ये दिया है दो सदिश है, दोनों का मॉडुलस है और मॉडुलस करके तब उसका मान निकालना है, जोड़ना ही है। ठीक है बाबू, जोड़ना है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, जोड़ने वाला। ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा ध्यान रखना कि हमें निकालना है mod A plus mod B. तो मॉड निकालना तो पहले ही सिखाया मापांक कैसे निकालेंगे, ठीक है। उसके लिए देखो ए दिया है, A is equal to two I plus three J plus two K, बी का मान आपका दिया है three i minus two j minus k, ठीक है। हमें निकालना है mod A plus mod B. कोई दिक्कत नहीं है, एकदम आसान क्वेश्चन है। अगर किसी भी सदिश का हमें मापांक निकालना है तो मापांक निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि अगर हमें मॉड ए निकालना है तो उसके लिए अंडर रूट लगाओ, ठीक है, और आई जे और के के कोफिशिएंट का स्क्वायर करके जोड़ दो। क्या करो बाबू, आई का, जैसे आई यहाँ पे है two cross two plus J का थ्री क्रॉस थ्री प्लस के का टू क्रॉस टू करके क्या करो, जोड़ दो, है ना। तो ये आ जाएगा मेरा अंडर रूट। वैसे तो यहाँ क्रॉस नहीं होता है, ठीक है, इस बात को हम क्लियर करेंगे यहाँ क्यों क्रॉस नहीं होता है, डॉट क्यों होता है, ठीक है, बात समझ में। तो टू टू जा फोर प्लस थ्री थ्री जा नाइन प्लस टू टू जा फोर, है ना। ओवरऑल ये वैल्यू आ गया सत्रह, है ना, चार चार आठ नौ आठ सत्रह, ये आ गया मेरा मॉड ए। अब बात करते हैं मॉड बी की। मॉड बी कैसे निकालेंगे, फिर रूट लगाएंगे, इसके आई जे और के के कोफिशिएंट को एक एक करके स्क्वायर करके क्या कर लो भाई, जोड़ लो, ठीक है, स्क्वायर करके जोड़ लो। ऐसे स्क्वायर किए, प्लस माइनस टू का स्क्वायर किए, प्लस माइनस वन का क्या कर लिए स्क्वायर, ये भी ऐसे कर सकते थे, ठीक है। ओवरऑल ये वैल्यू कितना आ गया बाबू आपका, under root nine plus four plus one, है ना, माइनस माइनस प्लस हो जाता है, माइनस माइनस प्लस। अगर के के पास कोई कोफिशिएंट नहीं है तो हम उसे क्या मानेंगे, वन, है ना, माइनस के साथ, ठीक है। तो ये हो गया मेरा अंडर रूट चौदह, है कि नहीं। हमें क्या निकालना है बाबू, mod A plus mod B, hundred percent जो हम आंसर निकालें उसी को जोड़ना है, तो अंडर रूट सत्रह प्लस अंडर रूट चौदह, ये आ गया मेरा आंसर। बहुत ज़्यादा हार्ड था क्या? नहीं ना, आसान क्वेश्चन, सिंपल क्वेश्चन। तो आपको बाबू अगर सदिश के योग में से क्वेश्चन आता है तो इससे ज़्यादा हार्ड नहीं आने वाला। क्लियर है सभी को? चलो भाई, अब इसके बाद एक और क्वेश्चन लेते हैं। एक और है, छोटा सा क्वेश्चन है, हाँ, इसे भी बना सकते हैं जो हम पहले फॉर्मूला बताएं। जैसे देखो ये क्वेश्चन, सदिश I J I plus J plus two K के अनुदिश इकाई सदिश ज्ञात कीजिए। इकाई सदिश बताएं, दूसरा दूसरा ही सदिश था यूनिट वेक्टर, और यूनिट वेक्टर के बारे में हम लोग डेफिनेशन क्या लिखे बाबू, मतलब ऐसा वेक्टर जिसका परिमाण या फिर मापांक एक हो, है ना, और उसके लिए यूनिट वेक्टर इसको दर्शाते हैं हम लोग कैप से, और किसी का भी यूनिट निकालना है, जैसे ये दिया हुआ है I plus J plus two K, मान लो कि ये सदिश ए है, सदिश है, ध्यान रखना वेक्टर है, ये सदिश है क्योंकि आई जे के के रूप में दिया है। हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है कैप ऑफ ए, अगर ए है तो कैप ए। कैप ए का फॉर्मूला क्या होता है, इसी सदिश को ऊपर वेक्टर में लिखो और नीचे मॉड में लिख दो, ठीक है। इससे क्या आ जाएगा, एकांक सदिश। एकांक सदिश देखो ये आई जे के में चल रहा था, अगर इसको देखो के में दो टू टाइम गया है, जे में वन टाइम गया है और आई में वन टाइम गया है, तो इन्हीं one time one time two time को हम लोग एकांक बना लेते हैं, एकदम छोटा कर लेते हैं, छोटा। वो छोटा कैसे होगा, तो इसी के मॉडुलस से, मापांक से भाग देने पर होगा, इसीलिए उसको एकांक के लिए हम लोग क्या करते हैं, vector A upon mod of vector A, ठीक है। तो वेक्टर ए तो ऐसे ही लिखेंगे, I plus J plus two K, और मॉड ए कैसे लिखेंगे बाबू, रूट लगाएंगे और आई का प्रोडक्ट, आई का कितना है, गुणांक वन है, जे का वन है, के का टू है, तो वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, है ना। आंसर कितना आएगा, I plus J plus two K, one one two, two two जा फोर, तो ये हो जाएगा अंडर रूट सिक्स, और ये हैगा मेरा कैप ऑफ ए, है ना। इतनी बातें समझ में बाबू। तो सदिश के योग से और सदिश ऐसे एकांक सदिश निकालने से अगर आप लोग को क्वेश्चन पूछता है तो हमें विश्वास है कि आप लोग बाबू बना लोगे, ठीक है, क्योंकि सदिशों का योग बहुत ज़्यादा हार्ड टॉपिक है नहीं, और ये एकांक सदिश निकालना समझाई दिए, है ना। इसके बाद देखो अब क्या होता है, जैसे कि मान लो सदिशों का योग तो समझ में आ गया कि दो सदिश आपस में कैसे जुड़ते हैं, कैसे घटते हैं ये भी जान लेना। घटते कैसे बाबू, वैसे तो आ, वास्तव में ध्यान रखना, वास्तव में कभी भी दो सदिश आपस में घटते ही नहीं है, है ना, वो जोड़ने वाले को ही घटा लेते हैं। जैसे कि मान लो एक सदिश इधर की ओर जा रहा था, दूसरा सदिश बेचारा इधर की ओर आ रहा था, है ना। हम कहें नहीं बाबू इन दोनों को जोड़ दो, ए को बी को जोड़ दो। अगर इन दोनों को जोड़ेंगे तो जोड़ने के लिए सबसे पहली बात कि इन दोनों की दिशा एक होनी चाहिए, दिशा एक ही होनी चाहिए, है ना। जैसे कि अच्छा इसको हम लोग थोड़ा सा एक रूप में लेते हैं, एक रूप में, जैसे मान लो कि एक सदिश ऐसे जा रहा था ए, ठीक है, दूसरा इसी पर आके गिर गया बी, दोनों एक ही पर आके गिर गए बाबू, ए भी इधर की ओर जा रहा था, बी भी इधर की ओर आ रहा था। तो अब इससे ये ना तो चतुर्भुज नियम लगा पाया और ना ही त्रिभुज नियम लगा पाया। तो अगर इसका परिणामी निकालना है तो हम ऐसे ही तो निकालेंगे, है ना। तो ये परिणामी की बात ध्यान दो, क्या ये ए प्लस बी हो जाएगा? बिल्कुल नहीं, बहुत उल्टा लग रहा है ना।
बहुत अजीब लग रहा है बाबू, ये ऐसा है ना, ऐसा नहीं हो सकता। इसको हमें पलटना पड़ेगा, या तो इसको पलट लो या तो इसको पलट लो, तो त्रिभुज का नियम लग जाएगा। अर्थ ये है कि अगर हम ऐसा करें तो ये गलत है, है ना, लेकिन वही इसी समीकरण को इस b को प्लस में जो था उधर की ओर करके माइनस में कर दें, ऐसे माइनस बी ये माइनस ए, तो इसका रिजल्टेंट असल में तो जुड़ता ही है ए, है ना, ए प्लस, लेकिन ये है क्या, माइनस बी, इसलिए इसका हमें रिजल्टेंट क्या मिलेगा, ए माइनस बी। मतलब घटाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है बाबू, जोड़ने वाला ही घट जाता है, यदि दिशा विपरीत हो तो उसको दिशा समान करके घटा लेते हैं ना, असल में तो जुड़ ही रहा है लेकिन घटा लेते हैं। क्लियर है ना। चलो भाई अब देखो, अब बात करते हैं जब दो सदिश आपस में गुणा करते हैं तब क्या क्या खेल होता है। और आपके सदिश बीजगणित में हमें लगता है कि सदिशों का गुणन ही सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आपको उसी पर ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आएगा, पकड़ भी उसी पे मजबूत करना है, ठीक है। सदिशों का गुणन एकदम चार्ट बना के समझा रहे हैं, आप लोग एक ही बार में पूरा समझ लेना। सदिशों का गुणन थोड़ा सा माइंड को रिफ्रेश करना है और करने के बाद सदिशों के गुणन को बहुत अच्छे से समझना है, ठीक है। अगर ये आप सभी को समझ में आ गया तो समझ लो कि इस चैप्टर में फिर कुछ नहीं रह गया जो कि आप लोगों को एग्जाम में क्वेश्चन ना बनाने दे, है ना। इतनी बात याद रखना। अब देखो सदिशों का गुणन दो प्रकार से होता है, या तो दो सदिश, दो सदिश अदिश गुणा करें, दो सदिशों का अदिश गुणन हो, पता है आप सभी को, या तो दो सदिश अदिश गुणा करें या दो सदिश का सदिश गुणन करें। मतलब कि वेक्टर अगर स्केलर प्रोडक्ट निकालते हैं, स्केलर मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन, और यहां क्या है, वेक्टर मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। तो स्केलर मल्टीप्लाई और वेक्टर मल्टीप्लाई में बस एक ही बात याद रखना है बाबू, इस अदिश के बारे में और वहां जो है सदिश के बारे में। जैसे कि मान लो दो सदिश है, एक सदिश ए है और दूसरा सदिश बी है। हमें करना है कि बाबू वो कह दिया कि नहीं बाबू इसका आपको करना पड़ेगा स्केलर मल्टीप्लाई, मतलब अदिश गुणा। तो अदिश गुणा करने के लिए एक काम करो, यहाँ ऐसे डॉट लगा दो। क्या करना है बाबू, डॉट लगाना है। और वही अगर वेक्टर मल्टीप्लिकेशन कहें तो उसी ए बी के साथ हमें क्रॉस लगाना है।
ठीक है। तो इसीलिए बाबू सदिश में ये डॉट और ये क्रॉस अलग-अलग हो जाता है, दोनों पूरा का पूरा कहानी ही चेंज कर देता है, समझ रहे हो। कहानी का मतलब हो गया पूरी पिक्चर ही चेंज कर देता है। ये कभी भी अगर ए डॉट बी एक दूसरे से स्केलर प्रोडक्ट में है, ध्यान रखना A dot B scalar product में है, तो ये ऑलवेज दोनों सदिश एक दूसरे पर लंब होंगे, ठीक है। क्या होंगे बाबू, लंब होंगे। या फिर अगर आपको कहीं भी कह दे कि दो सदिश आपस में लंब है तो इनका गुणनफल बताओ, तो इससे जानते हो बाबू फायदा क्या होता है। इन ये दो सदिश यदि लंब हो, लंब होते समय, या फिर ए डॉट बी, याद रखो हमेशा क्षैतिज गुणा में टूटता है और उसे बोलते हैं A B cos theta. A dot B क्या होता है, A B cos theta, clear है, ए बी कॉस थीटा। और वही अगर क्रॉस प्रोडक्ट हो तो ये बनाता है ए बी साइन थीटा। ध्यान रखना, एक बात और ध्यान रखना, A B sine theta into cap of N, बस इतना ही अंतर होता है इसमें। इसमें कॉस थीटा, इसमें साइन थीटा। इसमें कोई कैप की जरूरत नहीं है क्योंकि दिशा नहीं है, इसमें दिशा है इसलिए कैप की जरूरत है, इसे कैप ऑफ एन से दिखाते हैं। मतलब A cross B is equal to A B sine theta into cap of N. अब दिक्कत हो रही होगी कैप ऑफ एन कहाँ से आ गया, तो बताएँगे कैप ऑफ एन, क्योंकि सदिश गुणन सारा का सारा डिपेंड होता है इसी पे। ये दिशा है, ये परिमाण है, ये दिशा है, इसमें केवल परिमाण है तो परिमाण लिख दिए, ठीक है। अच्छा ये बताओ कि अगर कॉस थीटा की बात करें, जब थीटा एक जीरो डिग्री पे हो, जब थीटा जीरो डिग्री पे हो तो उस समय ए डॉट बी का प्रोडक्ट क्या आएगा, A B cos zero degree. और कॉस जीरो डिग्री का मान कितना होता है, वन होता है, है कि नहीं। A B cos zero degree और जीरो डिग्री का मान वन होता है। इसीलिए अब इसीलिए अगर मान लो कि जैसे कि अगर आई जे के की बात करें, लंब कोणीय एकांक सदिश की, यही समझना, लंब कोणीय एकांक सदिश की बात करें तो वो ऐसे तीनों एक दूसरे के लंबवत होती है, ठीक है। अगर हम स्केलर प्रोडक्ट कर रहे हैं, जैसे इधर आई हो गया, इधर जे हो गया, इधर के हो गया, ठीक है, तो इसमें ध्यान रखना, अगर हम आई का आई से गुणा करते हैं, मतलब आई का आई से गुणा करते हैं, तो हमें तो पता है कि इसका परिमाण वन होता है, तो I dot I into I क्या हो जाएगा, तुरंत ये वन हो जाएगा, इसको लिखने की जरूरत नहीं है, वन हो जाएगा क्योंकि वन है ही, इसका परिमाण कितना है, वन है। ए बी का परिमाण कितना है, ए बी, इसको मॉड में भी लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मॉड में रखो या मत रखो, ये मॉड ही है समझ लो। आई क्रॉस आई करें तो इसका तो वैल्यू वन हो गया, लेकिन दोनों के बीच का कोण कितना है, जीरो डिग्री, तो कॉस जीरो डिग्री का मान कितना होता है, वन।
इसीलिए स्केलर प्रोडक्ट में I dot I, J dot J और के डॉट के तीनों का मान वन के बराबर होता है, क्योंकि इन तीनों के बीच का कोण कितना होता है? ज़ीरो डिग्री। ठीक है, इतनी बात समझनी है, उसी के बाद आगे के पोर्शन आपको समझ में आएगा। ठीक है, इसके बाद देखो, अगर हम कहें I dot I is equal to cos zero, cos zero degree, I का आई के साथ कोण कितना बना रहा है? ज़ीरो डिग्री, इसलिए इसका मान कितना हो जाएगा? वन। इसीलिए कभी भी अगर दो सदिशों का अदिश गुणा करते हैं तो उसमें I dot I, J dot J और के डॉट के कर लेते हैं, जिससे I dot I, J dot J, K dot J चला जाता है, स्वाहा हो जाता है। जैसे अगर अभी बताएँ कि वो वेक्टर ए निकालना तो उसमें रूट लगाना और केवल उन सभी के कोफिशिएंट का गुणा कर लेना है, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस, जैसे ये आई का कोफिशिएंट, ये जे का कोफिशिएंट, ये के का कोफिशिएंट। तो यहाँ ध्यान दो, हम बताए थे कि टू डॉट टू ही रखना है, ऐसा क्यों? क्योंकि उस समय I डॉट आई हो जाएगा, है ना, बगल में आई भी तो है, वो भी तो गुणा करता है, I डॉट आई हो जाएगा और उसका मान कितना होता है? वन। और ऐसे ही अगर बात करें बाबू I डॉट जे की, अगर हम कह दें कि नहीं आपको अब गुणा करना है आई को जे में, आई को किसमें गुणा करना है? जे में, तो एक बात बताओ दोनों के बीच का कोण कितना डिग्री है? नब्बे डिग्री। जैसे ही कॉस नब्बे डिग्री रखोगे तो इसका मान कितना आ जाएगा? ज़ीरो। अगर जे डॉट के करते हो तो इसका मान कितना आ जाएगा? ज़ीरो। के डॉट आई करते हो तो इसका मान कितना आ जाएगा? ज़ीरो। इसका अर्थ ये है कि इस स्केलर प्रोडक्ट में आपको I dot I, J dot J और के डॉट के ही करना है, ये सब तो जीरो हो जाने वाला है, इसलिए इसका मल्टीप्लिकेशन भी नहीं करना है। बातें समझ में आई सभी को? इतनी बातें क्लियर है? अब थोड़ा सा आ जाओ सदिश में, बिल्कुल यही चीजें हैं, सदिश में आ जाओ। इसमें बाबू साइन थीटा डिपेंड कर रहा है उसके परिमाण परिमाण पे, वही लंबकोणीय एकांक सदिश लो, ये तीनों आई, जे और के, ठीक है, इन तीनों का अब हम कह रहे हैं बाबू अब क्रॉस प्रोडक्ट निकालो, I डॉट आई का, आई क्रॉस आई निकालते हैं, आई क्रॉस आई, अगर आई क्रॉस आई है तो दोनों एक ही दिशा में है, दोनों के बीच बनने वाला कोण कितना है? जीरो डिग्री, है ना। तो यहाँ आई रख दिए, यहाँ आई रख दिए, इसमें तो मल्टीप्लाई करेंगे तो वन ही होता है क्योंकि लंब कोणीय एकांक है और एकांक का अर्थ ही वन होता है। लेकिन डिपेंड करेगा इस पे sine zero degree into cap of N, है ना, साइन जीरो डिग्री का मान जीरो, इसलिए कभी भी क्रॉस प्रोडक्ट में हम लोग सेम मल्टीप्लाई नहीं करते हैं, आई क्रॉस आई कभी नहीं करते क्योंकि उसका मान कितना होता है? जीरो। वैसे ही जे क्रॉस जे का भी मान कितना होगा? जीरो। के क्रॉस के का भी मान कितना होगा? जीरो। बातें समझ में आई? लेकिन अगर हम कहें कि बाबू आई क्रॉस जे करो तो जरा, आई क्रॉस जे करो। तो इसको करने के लिए एक हम लोग वृत्तीय विधि बनाए हैं, है ना, ऐसे ही समझ लेना है वृत्तीय विधि। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है सदिश गुणन में। अगर ये आप सभी को समझ में आ गया देन एकदम आसानी से कोई भी सदिश गुणन का आप लोग लंब कोणीय एकांक सदिश से फंसने वाला नहीं है, ठीक है। एक काम करते हैं, यहाँ देखो दिशा की बात है, दिशा की बात है, I dot अगर आई जे करेंगे तो ये तो गया, है ना, खत्म हो गया। लेकिन यहाँ बचेगा क्या, sine 90 into cap of N बचेगा कि नहीं, साइन 90 की वैल्यू 1, बचा कौन, बस कैप ऑफ एन। इसका अर्थ ये है कि कभी भी आई क्रॉस जे करते हैं तो बचेगा क्या, कैप एन। अर्थ ये है बताएगा दिशा, और दिशा क्या होने वाली है, ये दिशा कहाँ जाने वाली है। तो इसके लिए हम लोग एक एंटी क्लॉकवाइज वृत्त बनाते हैं, एंटी क्लॉकवाइज वृत्त। जैसे देखो इसमें इधर की उधर चलना है ऐसे, जैसे पृथ्वी घूमती है और घड़ी की विपरीत दिशा में, घड़ी की विपरीत दिशा में घूमना है हमें इस क्रम में। अगर देखो तीर के निशान पे ध्यान देना, आई से जे पर जा रहे हैं ऐसे, आई से जे पर क्रॉस प्रोडक्ट कर रहे हैं, तो यहाँ जो कैप ऑफ एन है ठीक इसका अगला प्रोडक्ट लिख दिया जाता है। जैसे जे पर पहुंचे, आई से जे पर गए, तो इन दोनों का प्रोडक्ट क्या होगा, ये अगला वाला के, है ना। दूसरी बात, अगर हम कहें कि नहीं अब हमको जे से के पर जाना है, जे से के पर, तो देखो अभी भी घड़ी की विपरीत दिशा में ही है, तीर के निशान में ही है, तो पॉजिटिव ही रहने वाला है। तीर के निशान में आ जे से के पर गए तो के से जाने के बाद अगला क्या आने वाला है, आई, तो इसलिए वो एन कहाँ चला जाएगा, आई पे, इसलिए जे क्रॉस के कितना आएगा, आई। अब देखो फिर दोबारा अगर के क्रॉस आई करते हैं, मतलब के को आई से गुणा करते हैं, घड़ी की विपरीत दिशा में ही चल रहे हैं, तीर के निशान में ही चल रहे हैं, मतलब जो एन था, यहाँ जो एन बैठा हुआ है, ये देखेगा कि के से आई की ओर आ रहा है, तो ये सीधे जाए कहाँ बैठ जाएगा, जे पे। अर्थ है K cross I is equal to क्या हो जाएगा, जे। लेकिन वही अगर उल्टा कर ले, जे क्रॉस आई कर ले, अब देखो जे से आई पे आ रहे हैं, घड़ी की दिशा में आ रहे हैं, लेकिन इस तीर की विपरीत दिशा में आ रहे हैं, तो यहाँ भी पहुंचेंगे तो तीर की विपरीत दिशा में ही पहुंचेंगे, इसलिए यहाँ पे वैल्यू कितना आता है, माइनस के। याद रखना है। यहाँ पे के क्रॉस जे कितना आएगा, माइनस आई, और यहाँ पे आई क्रॉस के कितना आएगा, माइनस जे। ठीक है, इतने प्रोडक्ट आप सभी को सदिश और अदिश गुणन में याद रखने हैं। ठीक है, क्या करने है बाबू, बस इतनी ही बातें आप सभी को क्या करनी है, बहुत अच्छे से याद रखनी है, क्योंकि जो भी क्वेश्चन सॉल्व होने वाला होगा।
इसी पे होगा। ठीक है, चलो भाई अब देखो अगला, अब कुछ क्वेश्चन लेते हैं हम लोग इसी पे। जैसे ये क्वेश्चन है, इसमें लिखा हुआ है कि दर्शाइए कि two i minus i minus four j minus i plus four j एक समद्विबाहु त्रिभुज बनाते हैं। ठीक है, ये दोनों पोर्शन याद हो गया। अब आपको बस लंब कोणीय एकांक सदिश याद रखना है। इसके बाद इसमें जो भी क्वालिटी होता है, जो भी प्रॉपर्टी होता है, वो डायरेक्ट क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बता दी, बताएंगे हम। ठीक है, देखो तो इस क्वेश्चन को हमें दिखाना है कि ये समद्विबाहु त्रिभुज है कि नहीं है। तो समद्विबाहु त्रिभुज की सबसे पहली प्रॉपर्टी कि इसकी दो भुजाएं समान होती हैं, नाम से ही समझ में आ रहा है। ठीक है, जैसे कि मान लो उसमें तीन भुजाएं दी है, मान लो कि पहली भुजा हो गई ओ ए, कौन सी भुजा हो गई ओ ए, ये दिया हुआ है टू आई। ठीक है, दूसरी भुजा मान लो ओ बी, ये दिया है minus I minus four J, तीसरी भुजा दिया है ओ सी, ये कितना है minus I plus four J. ठीक है, तीनों के बारे में एक कंडीशन लगा दिया है ना। ठीक है, तो अब अगर इसमें हमें निकालना है कि कैसे पता करें कि समद्विबाहु त्रिभुज है, तो उसके लिए दो शीर्ष निकालना पड़ेगा, यदि या फिर दो भुजाएं निकाल लो, बस दो भुजाएं निकालो और उसके बारे में बता दो कि भाई अगर बराबर है तो काम हो गया। भुजा कैसे निकलेगा, ये दिशा बता रहा है, ये भी दिशा बता रहा है, ये भी दिशा बता रहा है। ठीक है, तो अगर भुजा निकालना है तो बस इसका परिणामी निकाल दो, भुजा निकल गया, है कि नहीं। परिणामी के लिए हम लोग रूट लगाते हैं और जो आई जे के का प्रोडक्ट होता है उसका स्क्वायर करते हैं। आई का हिले है तो टू का स्क्वायर हो जाएगा टू। ऐसे ही हम लोग क्या निकाल लेंगे, O B, O B mod में निकालेंगे क्योंकि भुजा की लंबाई निकालनी है, रूट लगाना है, आई का प्रोडक्ट माइनस वन का स्क्वायर प्लस माइनस फोर का स्क्वायर, हो गया कि नहीं हो गया। ये बाबू वैल्यू कितना दिया, वन प्लस फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन है ना, फोर का स्क्वायर तीन, ये वैल्यू हो गया अंडर रूट सेवनटीन। बातें समझ में आई। अगला देखो ओसी की बात करते हैं, ओसी के लिए रूट लगाए, उसके प्रोडक्ट को लेकर आए माइनस वन का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, ये वैल्यू कितना दे दिया, one plus sixteen is equal to under root seventeen. यहाँ ध्यान दो ये इक्वल टू ये है कि नहीं, दो भुजा इक्वल है, समांतर चतुर्भुज में दो भुजा क्या हो गई, त्रिभुज में समद्विबाहु त्रिभुज में दो भुजा इक्वल हो गई, ये भी रूट सेवनटीन आया और ये भी रूट सेवनटीन आया। तो इससे हम क्या कह सकते हैं बाबू कि ये भुजाएँ अतः दिया गया सदिश समद्विबाहु त्रिभुज है। त्रिभुज है। क्लियर है? बस उसकी रेखा को देख के हम बता दिए कि एक समद्विबाहु त्रिभुज है। और ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में हंड्रेड परसेंट पूछेगा। कभी समद्विबाहु त्रिभुज बनाएगा, कभी समकोण त्रिभुज बनाने के लिए कहेगा, कभी समबाहु त्रिभुज बनाने के लिए कहेगा, कभी त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए कहेगा। तो ये सारे क्वेश्चन आपको सदिश रूप में ही करने होंगे। ऐसा ही देखो बाबू, अगला क्वेश्चन है कि यदि सदिश इतना और इतना एक दूसरे पर लंब है तो लेमडा का मान ज्ञात कीजिए। तो निकालते हैं इसे, ठीक है। लेमडा का मान लंब दे दिया, देखो बाबू लंब दिया है, यही मेन कंडीशन है इसका। तो अगर दो सदिश एक दूसरे पर लंब है, जैसे मान लो ऐसे हो गया, ठीक है, और इस सदिश के बारे में कुछ दे दिया, इस सदिश के बारे में कोई दे दिया हेडिंग, जैसे ये दिया है five i plus minus lambda j plus two k, यहाँ two i plus three j plus four k. तो इसमें देखो ध्यान दो, अगर लैम्डा का मान निकालना है तो सबसे पहली बात तो इस, इसका इससे गुणा करना पड़ेगा, तभी लैम्डा का मान निकलेगा, जोड़ेंगे तो निकलेगा नहीं, कोई चांस ही नहीं है। एक दूसरे पर लंब होने से फायदा क्या होगा, याद करो कि अगर दो सदिश आपस में डॉट प्रोडक्ट में है तो वो आता है mod of A into mod of B into cos theta. आता है कि नहीं आता बाबू? कॉस थीटा यदि लंब है तो थीटा का मान 90 डिग्री होगा कि नहीं होगा? अर्थ ये है कि अगर हम ए डॉट बी करते हैं तो उस समय mod A mod B into cos 90 degree हो जाएगा, जिसकी वैल्यू होता है कितना, जीरो, क्योंकि इससे मल्टीप्लाई करेगा जीरो हो जाएगा। अर्थ ये है कि अगर हम ए डॉट बी करते हैं तो इसका राइट हैंड साइड हमें क्या मिलेगा, बस इस राइट हैंड साइड के लिए हम लोग इसको क्या करेंगे, अदिश गुणा। क्यों बाबू? क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड में पहले से एक बेईमान बैठा होगा, जब इसको सॉल्व करोगे तो लेफ्ट हैंड साइड में एक बेईमान बैठा होगा, उसका आंसर तभी आएगा जब आप उसको राइट हैंड साइड में कोई ना कोई वैल्यू आपके पास हो, है ना। जरा सोचो अगर सदिश गुणा किए होते तो, जैसे इन्हीं दोनों का हम लोग क्रॉस प्रोडक्ट किए होते, उस समय mod A mod B into sine ninety हो जाता है कि नहीं, क्योंकि लंब है, और साइन 90 उसके साथ ही साथ कैप एन बच जाता। साइन 90 की वैल्यू वन होती है, मेरे पास टोटल प्रोडक्ट ही बच जाता, जैसे vector A B is equal to mod A mod B cap N. इस पे ध्यान दो, निकाल तो सकते थे लेकिन ए के लिए पूरी चीज़ें दी ही नहीं है, जे का मान नहीं दिया है, तो क्या ये मॉडुलस निकलेगा? नहीं निकलेगा। यहाँ भी निकलेगा नहीं, पूरा फंसा देगा, इसलिए हम लोग इसका यूज़ करेंगे, है ना। A dot B is equal to zero, अतः यह बात है कि इन दोनों का अदिश गुणा करना पड़ेगा। दूसरी बात ये याद रखना, कभी भी कभी भी दो सदिशों का सदिशों का अदिश गुणन अदिश गुणन एक वास्तविक संख्या होता है, ठीक है बाबू, एक वास्तविक संख्या होता है। हंड्रेड परसेंट अगर अदिश गुणन करेंगे तो वो एक कोई ना कोई संख्या जरूर देगा, क्योंकि आई जे के सब गायब हो जाता है, इसी में बचता है, इसमें बच जाता है, लेकिन इसमें सारे के सारे गायब। चलो तब फटाफट गुणा कर लेते हैं बिना देरी किए। यहाँ हो जाएगा five i minus lambda j plus two k, दूसरे में डॉट प्रोडक्ट कर रहे हैं two i plus three j plus four k. ध्यान क्या देना है कि इसका राइट हैंड साइड जीरो है क्योंकि लंब है, है ना, यही हमारा मेन टॉपिक था, वो समझ लिया आप लोग। अभी क्या करना है, अगर हम आई को जे में गुणा करें तो जीरो हो जाने वाला है क्योंकि डॉट प्रोडक्ट है, और I dot जे कितना होता है जीरो, क्योंकि साइन कॉस नाइन्टी की वैल्यू जीरो। लेकिन अगर आई का आई में गुणा करें तो ही वन आएगा, आई का अगर आई में गुणा करते हैं तो वन आएगा। अर्थ ये है कि सीधे सीधे इसका एक काम करते हैं कि फाइव का टू में मल्टीप्लाई कर लेते हैं और दूसरे I dot I one हो ही जाने वाला है, उसको लिखने की भी जरूरत नहीं है, हटा दो। प्लस जे का गुणा कर लेते हैं, यहाँ है माइनस लैम्डा और यहाँ है थ्री, है कि नहीं? बातें समझ में आई? एक लाइन में काम हो गया। यहाँ के का गुणा कर लेते हैं, टू इंटू फोर बन गया बराबर जीरो, सॉल्व हो गया। पांच दूना दस माइनस थ्री लैम्डा चार दूना आठ बराबर जीरो। यहाँ देखो अगर लैम्डा का मान पता होता तो ये वास्तविक संख्या होता कि नहीं होता, लेकिन हमें लैम्डा का मान निकालना है, कोई दिक्कत नहीं है। दस आठ अट्ठारह, अट्ठारह उधर गया तो माइनस अट्ठारह, लैम्डा का मान माइनस से माइनस कट गया, अट्ठारह बटा तीन कितना आ गया बाबू छः, आ गया कि नहीं? तो इसीलिए आपको ये बात ध्यान रखनी है कि यदि दो सदिश एक दूसरे पर लंब है तो हमेशा उसमें से किसी एक का मान निकालने के लिए आपको अदिश गुणन करना पड़ेगा। कौन सा गुणन? अदिश गुणन, याद रहेगा, अदिश गुणन। क्लियर है? चलो अगला देखते हैं।
फिर से वही क्वेश्चन है, same to same, two I plus J plus minus A K है एवं सदिश ये वाला है, इन दोनों का लंब है तो ए का मान निकालिए, आप सभी कर सकते हो, है ना। बिल्कुल यही क्वेश्चन है, ये आप लोग के लिए होमवर्क है, सेम टू सेम यही क्वेश्चन था और ये वाला जो था वो आपका होमवर्क। बनाओगे सभी बाबू, ए का मान निकालना है, यही काम करना है आपको, ठीक है। I डॉट आई यहाँ पे वन हो गया, जे डॉट जे यहाँ पे वन हो गया, के डॉट के यहाँ पे वन हो गया, बचा कौन सा भाई, कुछ नहीं बचा, उसका गुणांक बचा है, इसीलिए यहाँ आई जे और के के बारे में नहीं लिखा है ना। इतनी बातें तो आप लोग समझ रहे होंगे और हंड्रेड परसेंट ये सारी चीज़ें आप लोग को एकदम अच्छे से क्लियर हो रही होंगी, है ना। ये देखो अगला क्वेश्चन, हाँ प्रक्षेप आ गया, ये एक नया टॉपिक है, प्रक्षेप निकालना है ना, प्रक्षेप। चलो भाई इसे बना लो। कभी भी ध्यान रखना कि अगर दो सदिश हैं और पहले का दूसरे पर प्रक्षेप निकालना है, ठीक है, पहले का क्या करना है, दूसरे पर प्रक्षेप निकालना है, तो उसके लिए क्या करेंगे बाबू, प्रक्षेप अगर निकालना है आप सभी को तो सिंपल बात है, ध्यान रखना, यदि ए का बी पर प्रक्षेप चाहिए, है ना, प्रक्षेप चाहिए ए का बी पर, तो उसके लिए फॉर्मूला होता है आ, vector A into vector B into कौन सा रहेगा, अदिश गुणन। कौन सा रहेगा बाबू, अदिश गुणन। और यदि ए का बी पर प्रक्षेप चाहिए तो हम नीचे बाबू याद रखना कि हम लोग करेंगे बी का मॉड, ठीक है। और यदि बी का ए पर चाहिए, ये फॉर्मूला आप सभी को याद रखना है, ऊपर तो यही रहेगा ए डॉट बी और नीचे क्या हो जाएगा, vector mod of A. A का बी पर चाहिए तो नीचे बी से भाग दो, बी का ए से चाहिए तो ए से भाग दो, है ना। भाग देने का अर्थ ही हो गया कि ये इस पर डिपेंड हो गया, प्रक्षेप हो गया, है ना। तो इसीलिए देखो इस क्वेश्चन में यही काम करना है, पहले को ए मान लो, दूसरे को बी मान लो, ठीक है, पहले को ए दूसरे को बी। ए बराबर क्या है दिया हुआ है, seven I plus J minus four K. B कितना दिया है बाबू, two I plus six j plus three k, ठीक है। इसको सॉल्व करना है, है ना। ए का बी पर प्रक्षेप कैसे निकलेगा? सबसे पहला काम ए डॉट बी करना पड़ेगा और divided by mod of vector B करना पड़ेगा। क्लियर है? A dot B upon mod of B. A dot B निकालो, उसके लिए इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर लेते हैं, प्लस जे माइनस फोर के और दूसरे ब्रैकेट में two i plus six j plus three k divided by कितना हो जाएगा, वेक्टर बी, बी है और उस पर मॉड लगा है, मॉड लगते ही रूट लगाओ और बी के सारे कोफिशिएंट का स्क्वायर करके जोड़ दो। टू का स्क्वायर करके जोड़ दे, छः का स्क्वायर करके जोड़ दो और तीन का स्क्वायर करके जोड़ दो। क्लियर है? अब देखो बाबू आगे सॉल्व करते हैं। तो अगर डॉट प्रोडक्ट है तो पहले ही बताए हैं डॉट प्रोडक्ट में आई का आई से केवल गुणा होता है, ना तो आई जे से गुणा करेगा ना आई के से गुणा करेगा, क्योंकि वो जीरो हो जाने वाला है, तो लिखने की भी जरूरत नहीं है। कोफिशिएंट का गुणा करते हैं, टू का सेवन से, मतलब two into seven into two और क्या हो जाएगा आई इंटू आई, क्या लिखने की जरूरत है बाबू, वन हो जाने वाला है, पहले भी छोड़ दिए थे। जे का गुणा करते हैं तो छः इंटू वन, सॉरी कोफिशिएंट को भी डॉट में ही रखो, ज़्यादा बेहतर है, जे इंटू जे है ना, प्लस क्या हो जाएगा के का के में गुणा, माइनस फोर इंटू थ्री और दूसरे ब्रैकेट में हो जाएगा आपका के इंटू के डिवाइडेड बाय, नीचे देखो रूट है, रूट रहने दो है ना, टू का स्क्वायर फोर, छः का स्क्वायर छत्तीस, तीन का स्क्वायर नौ। इस चीज़ को यहाँ सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। सात दूना चौदह, I dot I one हो गया, यहाँ हो गया चौदह प्लस छः कम छः, जे डॉट जे कितना हो गया वन, चार तिया माइनस बारह, यहाँ हो गया माइनस बारह डिवाइडेड बाई अंडर रूट जोड़ लिया जाए, छत्तीस और चार चालीस, चालीस और नौ उनचास, यहाँ हो गया फोर्टी नाइन। ऊपर देखो माइनस बारह है, चौदह में से बारह घटाओ बचा तुम्हारा दो, और दो में छः जोड़ो कितना हो गया आठ, बटा उनचास का रूट होता है सात, और ये आ जाएगा मेरा प्रक्षेप, ए का बी पर प्रक्षेप। क्लियर है, बातें क्लियर है बाबू, कोई डाउट? प्रक्षेप निकालना है पहले का दूसरे पर, तो दूसरे वाले को नीचे रखेंगे, ऊपर डॉट प्रोडक्ट और दूसरे वाले को नीचे। क्लियर है? चलो इसी तरह सेम टू सेम एक और प्रक्षेप निकालने वाला क्वेश्चन है, देखो ये रहा, इसको आप सभी को सॉल्व करना है। एक क्वेश्चन हम बना रहे हैं, एक क्वेश्चन आप बनाओगे, ठीक है। ऐसे क्या होगा कि याद भी हो जाएगा और क्लियर भी होते चले जाएंगे। एग्जाम जो आने वाला एग्जाम है कुछ ही दिनों में, कुछ बच्चों का हो भी गया है, कोई दिक्कत नहीं है, जिसका होने वाला है वो ज़रूर ध्यान से पढ़ें, ठीक है। तो सदिश ए और बी का प्रक्षेप निकल जाएगा, ठीक है। इसको आप सभी निकाल लेना। इसके बाद देखो।
बाहु प्रक्षेप निकाल लोगे आप सभी, ठीक है। देखो ये क्वेश्चन, ऐसा क्वेश्चन आप सभी को अगर आता है तो पाँच नंबर या आठ नंबर में लघु उत्तरीय में या फिर दीर्घ उत्तरीय में क्वेश्चन जरूर देगा, ठीक है। सदिश विधि से सिद्ध कीजिए कि अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है। क्लास नाइन्थ का ये एक प्रमेय है, याद है ना। अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है, व्यास से बना कोण समकोण होता है, लेकिन हमें इस बार किस चीज से प्रूफ करना है? सदिश विधि से। किया जाए प्रूफ इसे। तो देखो जैसे मान लो कि यहाँ एक अर्धवृत्त बना दिए, ऐसा बन गया अर्धवृत्त, ठीक है। इस अर्धवृत्त में एक कोण बनाना है, मान लो यहाँ बना दिए, है ना। ये पॉइंट हो गया ए बी और ये पॉइंट हो गया सी, ले लेते हैं ए बी सी, एक त्रिभुज बना गया। इसमें हमें, अच्छा चलो इसे बी ले लेते हैं ना, समकोण बनाना है, बी पर समकोण बनाते हैं, क्या दिक्कत है, कहीं बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ए बी सी हमें सिद्ध करना है कि ये जो कोण बना है ये 90 डिग्री बना है, ये प्रूफ करना है, ठीक है। चलो तो इसको प्रूफ करते हैं हम लोग, ठीक है। तो इसके लिए देखो ध्यान दो, अगर अर्धवृत्त में कोण बना है तो हंड्रेड परसेंट ये जो ए सी है ये वृत्त का व्यास है, है कि नहीं, वृत्त का व्यास है, तो इसका केंद्र, वृत्त का जो केंद्र होगा वो व्यास के बीचों बीच होगा। मान लेते हैं यहाँ सेंटर ओ है, ओ से एक लंब गिरा दो, बी से एक लंब गिरा दो ओ पे, ठीक है। अच्छा देखो अगर हम बात करें तो इसमें ओ बी भी वृत्त की त्रिज्या है, ठीक है, ओ ए भी वृत्त की त्रिज्या है और ओ सी भी क्या है आपका, वृत्त का त्रिज्या है। हमें प्रूफ करना है कि ए बी और बी सी आपस में लंबवत है, लंबवत, ध्यान रखना। हमें क्या करना है, ए बी और बी सी एक दूसरे पर लंब दिखाना है, तभी तो इनके बीच में बना कोण समकोण होगा। जैसे ये दो रेखाएँ गिरी, अगर यहाँ समकोण बनाना है तो ये रेखा इस पे लंब होगा तभी समकोण दिखाना है, तो ये हमें सिद्ध करना है, ठीक है।
चलो अब इसमें देखो जरा सा ध्यान दो कि ओ ए पर ध्यान दो जरा, ओ ए बिल्कुल इक्वल होगा ओ बी के और ये इक्वल होगा ओ सी के, होगा कि नहीं, क्योंकि ये सारे के सारे त्रिज्याएँ वृत्त की त्रिज्या है। अच्छा देखो ध्यान दो, अच्छा अगर ओ से ए पर आते हैं, मान लेते हैं कि सदिश या फिर ऐसे चल रहे हैं, ऐसे वेक्टर चल रहा है, ये ऐसे आ रहा है, ये ऐसे निकल गया, दोनों अंदर की ओर आए, ऊपर निकल गए, ठीक है। इसे वेक्टर ए का रूप दे दो, ठीक है, इसे वेक्टर सी का रूप दे दो, दे दिए। या फिर एक काम करते हैं, इसे बी और इसे सी कर लेते हैं, तब आसानी समझ में आएगा। यहाँ बी कर लेते हैं, वेक्टर यहाँ सी पॉइंट पे जाना है तो इसे वेक्टर सी का रूप दे दिए। ए से ओ पर आ रहे हैं तो वेक्टर ए हो गया, लेकिन जब बी से ओ पर आ रहे हैं तो वेक्टर ए ही होगा ना, बी से ओ पर आने के लिए वेक्टर ए होगा, लेकिन इधर की ओर, इस दिशा की ओर। अगर हम विपरीत दिशा करते हैं, इसका अगर ऐसे विपरीत दिशा करते हैं इधर की ओर, तो ये क्या हो जाएगा, ओ से बी पर माइनस ए चला जाएगा, है ना। बस इतनी बातें ध्यान रखनी है। अब देखो इसमें दो त्रिभुज बनाओ, पहला त्रिभुज ये वाला एओसी, त्रिभुज एओसी में त्रिभुज नियम से, त्रिभुज नियम से देखो ये सदिश ठीक ठीक इस पे ओ पे गिरा, ओ से दूसरा सदिश उठ के सी पे गिरा, तो ये जो परिणामी होगा ये त्रिभुज नियम लगाएगा, बिल्कुल ऐसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है, तीर का निशान ऐसे जा रहा है, तो ये भी ऐसे परिणामी नियम लगा लिया। It means सीधे सीधे बात है कि अगर हम ए सी की बात करें तो ये ए सी क्या होगा, A O plus A O plus O C के बराबर होगा, होगा कि नहीं। ए सी बराबर A O plus O C, it means कि ए सी बराबर क्या हो गया मेरा, ए ओ क्या माने हैं ए और ओ सी क्या माने हैं सी। बातें क्लियर, ए ओ हो गया ए और ए सी हो गया सी, ठीक है। या फिर एक तरीका और कर सकते हैं, ध्यान देना, अगर हम ए से ओ पर जा रहे हैं तो क्या पॉजिटिव ए जा रहे हैं, लेकिन अगर ओ से ए पर आए तो नेगेटिव ए आएँगे, है ना। या फिर इसको अगर हम ऐसे कहें कि हमें लिखना है बाबू ए से ओ पर नहीं जाना है, हर जगह ओ से जाना है, ओ से बिंदु ओ हर जगह होना चाहिए, ओ पहले होना चाहिए, सी बाद में, यहाँ ए पहले आ गया, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, देखो ओ सी माइनस ओ ए कर सकते हैं, ए ओ को ओ ए, यहाँ से क्या हो गया vector C minus vector A, ये आ गया ए सी का मान, इक्वेशन नंबर फर्स्ट, क्लियर है। फिर पुनः चलो त्रिभुज उस पार वाले में, त्रिभुज ओ बी सी वाले में, ठीक है, उसका सबसे बड़ी भुजा ये परिणामी, ये दिशा इधर की ओर आ रहा है, अगर ये इधर की ओर आता है तो माइनस में आएगा, और अगर हम इसको लेते हैं ऐसे तो ये हो गया बी सी, ठीक है। तो बी सी बराबर क्या होगा आपका, पहली बात तो बी ओ है ना, B O plus O C होगा कि नहीं। बी ओ किसमें है, माइनस में है। हमें जैसे कि हर जगह ओ ओ करना है, यहाँ भी ओ करेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, ओ सी माइनस ओ बी बनेगा, O C minus O B. It means O C is equal to C है मेरे पास, और ओ बी कितना है, माइनस ए है ना, या फिर माइनस माइनस प्लस हो गया, सी प्लस ए हो गया पॉजिटिव, ये बन गया इक्वेशन नंबर टू। क्लियर है, सी माइनस ए और सी प्लस ए। अब क्या करते हैं, अगर हमें दोनों पर लंब दिखाना है, जैसे कि पहले से ही बताते आ रहे हैं कि जब दो सदिश एक दूसरे पर लंब हो तो उसका अदिश गुणन तुरंत कर लो। अदिश गुणन करने से लंबवत सदिश का परिणामी जीरो हो जाता है। जैसे हम लोग अगर करें यहाँ पर अदिश गुणन इन दोनों का, equation number first, equation number first और इक्वेशन नंबर सेकंड का, तो यहाँ हो जाएगा ए सी डॉट बी सी है ना, और राइट हैंड साइड में भी इनका डॉट प्रोडक्ट बनता है, यहाँ बन जाएगा vector C minus vector A into vector C plus vector A. आते क्लियर। अब देखो यहां से इक्वेशन तैयार हो गया आपका A C dot B C is equal to, एक ब्रैकेट में ए माइनस बी, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, क्या बना लेता है, C square minus A square, vector C square minus vector A square. ठीक है, vector C square minus vector A square, जहां वेक्टर आया और उस पर स्क्वायर चढ़ा, इसका मतलब ये हो गया परिणामी। क्या हो गया बाबू, परिणामी। इसी को तो ऐसे लिखते हैं, बातें समझ में आ रही है, इसको हम लोग ऐसे लिखते हैं। इट मीन्स सीधी सीधी बात है, अगर ये सबकी सब त्रिज्याएं हैं, ये भी त्रिज्या ये भी त्रिज्या, तो इसका मतलब अगर हम बात करें वेक्टर सी का अगर मॉडुलस में, तो ये दोनों एक दूसरे से इक्वल होंगे। तो अगर मॉडुलस की बात करें, टी ए सब त्रिज्याएं हैं, सब इक्वल हो गए, इट मीन्स ये हो गया जीरो। आप सभी को मिल गया A C dot B C is equal to zero. और ऐसा तभी होता है जब सदिश एक दूसरे के लंबवत हो, है ना। हम लोग बस एक ट्रिक किए, हो सकता है बाबू डॉट प्रोडक्ट करने पर राइट हैंड साइड जीरो आ जाए, अगर जीरो आ गया तो ये सदिश एक दूसरे क्या हो गए, लंबवत हो गए। और यही चीज प्रूफ करना था कि अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है। ठीक है, तो ये था आप सभी का सदिश बीजगणित पे जितने भी क्वेश्चन थे और जो भी इस पे आपका टॉपिक था, सारी के सारे टॉपिक समझ में आ गए होंगे आप सभी को, है ना। जो लंबकोणीय एकांक सदिश का डॉट प्रोडक्ट था और क्रॉस प्रोडक्ट था, उस पर आप सभी दो दो चार चार क्वेश्चन लगा लेना, ठीक है, क्योंकि उसमें से भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ देता है, है ना। तो इसीलिए सदिश का सारा का सारा।
कहानी समाप्त, है ना। अब हम लोग अगले चैप्टर में, अगले लेक्चर में अगला कोई नया चैप्टर लेंगे। सदिश बीजगणित इसी लेक्चर में ख़त्म हो गया, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन आपको फंसता है तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है। और उसके साथ ही साथ चलो फिर मिलते हैं हम लोग अगले सेशन में, अगले क्लास में। Thank you.